Hello students, welcome to my Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो थोड़ी सी बातें ऐप को लेके कर लेते हैं लेक्चर स्टार्ट करने से पहले। कुछ कंफ्यूजन है बच्चों को जो मैं दूर कर दूं। पहला है कि सर ऐप में हमको एक्स्ट्रा क्या मिलने वाला है। तो देखो मैं बता दूं आपको, लेक्चर और नोट्स ये तो आपको यूट्यूब पे भी मिल रहे हैं, ऐप पे भी मिलेंगे। उसके अलावा जो आपके मेन एग्जाम की प्रिपरेशन है, वन मार्क्स क्वेश्चन कैसे होंगे, टू मार्क्स क्वेश्चन कैसे आएंगे, थ्री मार्क्स कैसे आएंगे, फाइव मार्क्स कैसे आएंगे, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है, क्वेश्चंस होंगे और उनके आंसर्स भी आपको मिलेंगे, ठीक है, जल्दी मिलेंगे सारी चीजें। Then MCQ practice कि जो एग्जाम में प्रैक्टिस है, एक होता है कि आप यूट्यूब पे ऐसे मान लो कर दिया सामने कि हाँ ये क्वेश्चन ये आंसर है, उसमें मजा नहीं है बेटा। ऐप में जब क्वेश्चन आपके सामने रहेगा, आप खुद सोच करके उसका आंसर क्लिक करेंगे, वो आपके दिमाग में रह जाएगा। ये जो है तीन पार्ट एमसीक्यू वाला खास करके, ये जो पार्ट है इसमें आपकी एग्जिट एग्जाम की प्रिपरेशन के हिसाब से भी रहेगा सब कुछ, यानी कि समझ रहे हैं आप, दोनों चीजें कंबाइंड रहेंगी इसके अंदर। आपके फिल इन द ब्लैंक्स भी आए थे, ठीक है, वन मार्क्स क्वेश्चन भी आए थे, जो कि ट्वेंटी नंबर का पार्ट है अब तुम्हारे D.Pharm first year और सेकेंड ईयर के फाइनल एग्जाम का। तो ये दोनों चीजें रहेंगी। जल्द ही लाइव क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। मैंने पहले कहा था अगस्त में अभी थोड़ा सा काम है, ठीक है ना, तो जल्द ही क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी और रूटीन टेस्ट स्टार्ट हो जाएंगे। जिन बच्चों ने कोर्स सब्सक्राइब कर लिया है, ठीक है, बिल्कुल भी घबराए नहीं और बिल्कुल भी ये ना सोचे कि अभी क्या हो रहा है ये। जल्दी आप लोगों के बैच बना दिए जाएंगे और आपके लिए लाइव डाउट क्लासेस और रूटीन टेस्ट वगैरह जो सारी चीजें हैं ये आपको अवेलेबल स्टार्ट हो जाएंगी। ये सब चीजें जो हैं ये तो ऑलरेडी पड़ी हुई हैं कुछ, और कुछ जल्दी उसमें ऐड हो जाएंगी आपके ऐप में। अब दूसरा कंफ्यूजन है, सर ये ग्यारह सौ रुपए बहुत ज्यादा है। तो मैं बच्चों से कह रहा हूं, बच्चों ये पूरे साल के लिए है। किसके लिए है? पूरे साल के लिए, या फिर यूं कह लें हर एक बच्चा अलग-अलग स्टेट में है, कुछ बच्चों के पेपर आगे पीछे हो रहे हैं, तो उसमें अभी आपको एक डेट लिख के आ रही होगी ये कोर्स इस डेट को एक्सपायर हो जाएगा। उसके लिए बिल्कुल चिंता ना करें, जो जिस स्टेट के हैं उसके हिसाब से उनको कैटेगराइज कर लिया जाएगा। जिनके पेपर लेट होंगे उनके लिए वो एक्सपायरी डेट बढ़ा दी जाएगी, यानी कि कोर्स उस डेट पे एंड ना होकर के उनका जब फाइनल पेपर होगा उसके बाद ही हुआ उस महीने के एंड में जाकर के ये जो ऐप का जो कोर्स आप परचेस करेंगे वो एंड होगा। बात समझ में आ गई? कोर्स जिन लोगों को लगता है कि सर ग्यारह सौ अमाउंट बड़ा है तो उनको दो इंस्टॉलमेंट में कोर्स अवेलेबल है, ठीक है, ये बात बताना भूल गया था मैं, ठीक है। साढ़े पांच सौ रुपए दो इंस्टॉलमेंट में तीन तीन महीने में आपको करने हैं। एक इंस्टॉलमेंट आप आज करते हैं तो आज से तीन महीने बाद आपको दूसरी इंस्टॉलमेंट करनी पड़ेगी, ठीक है ना। दूसरा, ऐप का डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और डिस्क्रिप्शन में ही आपको इस लेक्चर के नोट्स भी मिलने वाले हैं। क्लियर है? उसके बाद भी अगर कोई दिक्कत है तो आप इस नंबर पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपकी क्वेरीज को दूर करूंगा। ठीक है, क्लियर है। इसके अलावा कोई डाउट है मेरे ख्याल से अगर, तो डायरेक्ट कॉल करें मेरे को, बिल्कुल भी हिचकिचाए ना, मैं जो भी क्वेरी होगी आपकी दूर कर दूंगा। फिलहाल ये सारी क्वेरीज जो मैं अभी तक देख रहा था आ रही थी, तो उनको लेकर के मेरे को यहाँ पर ये लेक्चर में ऐड करना पड़ा। ठीक है, तो स्टार्ट करें फिर आज का लेक्चर। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना आज का लेक्चर। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना आज का lecture human anatomy and physiology को लेकर के, जो कि चैप्टर नंबर वन से ही है, थर्ड लेक्चर है। इसमें एक जनरल बात बोल दी गई है, डेफिनेशन ऑफ वेरियस टर्मिनोलॉजीज, जो इसके अंदर टर्म इस्तेमाल होने वाली है। अब वेरियस बोल दिया उसने, कोई खास नहीं बोला, तो हम लोग जो बहुत ज्यादा खास हैं उनके बारे में हम लोग समझ लेंगे, एक एक लाइन की उनकी डेफिनेशन कर लेंगे। ठीक है ना, तो स्टार्ट करते हैं। तो डेफिनेशन ऑफ वेरियस टर्मिनोलॉजी, कौन कौन सी टर्मिनोलॉजी इसके अंदर आने वाली है, आओ देखते हैं हम लोग। ठीक है, काफी सारी चीजें इसके अंदर याद, अ, लर्न करने वाली होंगी, तो जरा ध्यान रखना, अदरवाइज क्या रहेगा, दिक्कत हो जाएगी। इसके अंदर बहुत सारे टर्म्स आएंगे, लर्न करने हैं, याद करने हैं। तो सबसे पहला टर्म आने वाला है एनाटॉमिकल पोजीशन। जब एनाटॉमी की हम लोग स्टडी करना चाहते हैं पूरी बॉडी की, तो हमको ख-, कैसे, किस पोजीशन में इंसान को खड़ा करना है। तो देखो, बिल्कुल स्ट्रेट खड़ा किया जाता है, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं अपराइट, पैर नीचे सर ऊपर, लेफ्ट राइट ही हो गया। ये पाम देख रहे हो, पाम ऐसे सामने खुले रहेंगे, ठीक है ना, और ये पैर पैरेलल रहते हैं, मतलब जुड़े हुए नहीं, हल्के से ऐसे खुले हुए रहेंगे और पैरेलल रहते हैं। तो ये जो कंडीशन है, ये जो पोजीशन है, ठीक है ना, तो क्या कह रहा है, description of any part of human body assume that. अगर हम किसी पार्ट का डिस्क्राइब कर रहे हैं तो हम मान के चलते हैं that it is in standard position, कि वो अपनी स्टैंडर्ड पोजीशन में खड़ा हुआ है। फिर हम अगर कोई बात करेंगे तो उसमें हमें क्या इमेजिनेशन करना आसान हो जाता है कि अच्छा ये उस बारे में बात कर रहा है ये, ठीक है। Of reference called anatomical position, इस पोजीशन को हम लोग क्या बोलते हैं, एनाटॉमिकल पोजीशन कहा जाता है। ठीक है, क्या क्या कंडीशन रहेंगी एनाटॉमिकल पोजीशन की, स्टैंडिंग अपराइट, सीधा खड़ा रहेगा, head and eyes directed straight ahead, एकदम ठीक सामने देखना है, ठीक है, ना दाएं ना बाएं ना ऊपर ना नीचे, ठीक है। Upper limbs at, at the side, जो अपर लिम्ब है वो थोड़ी सी ऐसे साइड में रहेंगी, एकदम चिपका के ऐसे खड़ा नहीं करना है, ठीक है ना, देख रहे हो हल्का सा साइड में है अपर लिम्ब। अपर लिम्ब का मतलब हाथों की बात हो रही है। Upper limb slightly away from the trunk, trunk मतलब जो बीच का पार्ट होता है ये, इसको ट्रंक कहा जाता है, इससे थोड़ा सा दूर रहेंगी, ठीक है। आ, ओके, साइड में रहेंगी, मतलब साइड में रहेंगी मतलब ऐसे रहेंगी, ऐसे ऐसे दाएं बाएं नहीं करना है, थोड़ा सा दूर रहेंगी। Then palms facing forward, palms जो हमारा हथेली है ये, ये ऐसे सामने रहेंगी, देख सकते हैं सामने है। Thumbs pointing away from the body, जो थम्स है मतलब पाम ऐसे रहेंगे, अब ऐसे ऐसे नहीं करने, ऐसे नहीं करने, बॉडी से जो थंब है हमारा ये बॉडी से ऐसे दूर की तरफ रहना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है lower limbs together, lower limb नीचे एक साथ रहेंगे। Feet flat on the ground, जो पंजे हैं पैर के, ठीक है, वो एकदम ऐसे चिपके हुए रहेंगे ग्राउंड से, एंड फेसिंग फॉरवर्ड, और पंजे ऐसे सामने की तरफ रहेंगे इस तरीके से। तो ये जो कंडीशन है सारी यहां पर जो बताई गई हैं, ठीक है, ये सारी कंडीशंस क्या हैं? ये सारी वो कंडीशंस हैं जो स्टैंडर्ड एनाटॉमिकल पोजीशन, जब इस इंसान में कोई खड़ा होता है, इस पोजीशन में कोई इंसान खड़ा होता है, तो हम बोलते हैं कि वो स्टैंडर्ड एनाटॉमिकल पोजीशन के हिसाब से खड़ा हुआ है। अब कुछ और पोजीशन भी आती हैं, रेक्लाइनिंग बॉडी, बॉडी हल्की झुकी हुई हो या तिरछी हो या लेटी हुई हो, ठीक है ना। Lying, if the body is lying face down, अगर फेस डाउन है नीचे की तरफ, it is in the prone, ठीक है ना, प्रोन पोजीशन कहा जाता है जब उसका चेहरा नीचे है और वो पूरा फ्लैट ऐसे उल्टा करके लेटा हुआ है। If the body is lying face up, body लेटी हुई है, चेहरा ऊपर है, it is in the supine position, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सुपाइन पोजीशन कहा जाता है। क्लियर है? तो जब मेडिकल uh, भाषा में बात होगी, डॉक्टर्स लोग बात करते हैं तो वो इसी भाषा में बात करते हैं आपस में, प्रोन पोजीशन में है, प्रोन पोजीशन में पेशेंट था, सुपाइन पोजीशन में पेशेंट था, तो अपने आप अंडरस्टूड हो जाता है। हम ऐसे नहीं बोलते हैं कि जो पेशेंट था उल्टा उल्टा लेटा हुआ था, चेहरा ऊपर था, <laughs> ऐसे बात नहीं करते, ठीक है। नाउ रीजनल नेम्स, कुछ बातें ऐसी हैं, ठीक है, जो हमको यहां पर नेम समझना है कि किसको हम लोग क्या कहते हैं, माथा, सर, पेट, स्टमक, क्यों? क्योंकि अब जो है भाषाएं अलग-अलग हो जाएंगी। तो देखो यहां से बात करना हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। एक ऐसा डायग्राम जिसके अंदर सारे टर्म्स क्लियर थे, तो वो डायग्राम मैंने यहां पर लिया है। अब आओ देखते हैं, देखो क्या बोल रहा है, सेफेलिक, मैं कलर चेंज कर लेता हूं यहां पर। सेफेलिक, सेफेलिक वर्ड का मतलब हेड है, इसके अंदर दो पार्ट आते हैं, क्रेनियल यानी कि खोपड़ी, स्कल, और फेशियल यानी कि फेस। देन सर्वाइकल, ये गर्दन वाला हिस्सा सर्वाइकल कहलाता है। देखो टर्म्स याद रखने हैं क्या क्या आ रहे हैं ये, इसको हम लोग नेक भी कहते हैं, ठीक है। अच्छा ये पोजीशन कैसी है, पोजीशन देख लो कैसी है, एंटीरियर व्यू, क्या है ये, सामने ऐसे सामने खड़ा हुआ है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, एंटीरियर व्यू कहते हैं। क्लियर है? तो ये सर्वाइकल हो गया। एक्सिलरी, आर्म पेट, जो बगल के नीचे का हिस्सा होता है उसको हम लोग कई बार एक्सिलरी कहते हैं। ये जो सामने का हाथ है, ठीक है, इसको हम लोग ब्राचियल भी कह देते हैं। क्या कहते हैं, ब्राचियल। और इतना हिस्सा क्या कहलाता है, ऊपर वाला पार्ट, ये आर्म कहलाता है। ध्यान रखना, ये हिस्सा आर्म है, ये आर्म के आगे वाला निकला हुआ फोर आर्म है, ठीक है, ये आगे वाला आ गया हिस्सा, समझते हैं ना चीजों को, दिस इज द, अच्छा एंटीक्यूबाइटल, ये तो हो गया एल्बो अपना, फ्रंट ऑफ एल्बो, एल्बो का फ्रंट है ये एंटीक्यूबाइटल, ठीक है ना। अब बैक ऑफ एल्बो, एलेक्रेनल और क्यूबिटल, ठीक है ना, तो दोनों चीजों की बात होने वाली है यहां पर। फोर आर्म, ये वाला हिस्सा क्या आ गया, फोर आर्म, जिसे हम कहते हैं एंटी ब्राचियल, ब्राच के आगे वाला पार्ट एंटी ब्राचियल। देन ये रिस्ट वाला पार्ट है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कार्पल्स, ठीक है ना, यहाँ पे कार्पल्स हड्डियां पाई जाती हैं। देन पामर, पाम को क्या बोलते हैं, पामर या वोलर बोल देते हैं। देन डिजिटल्स, जो ये उंगलियों के ये हैं, एक दो तीन तीन होते हैं, इनको हम लोग क्या बोलते हैं, डिजिटल्स बोलते हैं या फेलेंजियल्स बोलते हैं, फिंगर्स बोल देते हैं, ठीक है।
देन जो ये थाई वाला पार्ट है, इसे फिमोरल या थाई बोल देते हैं। अच्छा फिमोरल क्या है? अपने बोन के नेम से है। फिमोरल क्या है? बोन के नेम से है। देन इसको हम लोग क्या बोलते हैं, जो आगे ये रहता है घुटने के आगे, ठीक है ना, इसे हम बिलिया भी बोल देते हैं। इसे patellar, anterior surface of knee, knee के आगे का हिस्सा। अब ये वाला जो पार्ट है इसे हम क्यूरोरल या लेग कहते हैं। नीचे का पार्ट आ जाएगा इतना वाला, तो यहाँ पर जो हड्डियां पाई जाती हैं वो टार्सल होती है, इसलिए यहाँ पर इस वाले पार्ट को एंकल कहा जाता है। ये आगे जो पैर की उंगलियां आ गई उसे डिजिटल्स या फेलेंजियल्स कहा जाएगा या टो कहा जाएगा, और ये सब मिलकर के फुट या पैडल कहलाते हैं, ठीक है। ये जो ऊपर का हिस्सा है, पैर के ऊपर का हिस्सा, ये डॉर्सम है, टॉप ऑफ फुट है, और ये जो अंगूठा है ग्रेट टो है, इसे हम क्या कहते हैं, हेलक्स कहते हैं। बात समझ में आ रही है? अब उसके बाद बात को समझते हैं वापस, अब इस साइड वाली बात करते हैं। माथा सामने फ्रंटल फोरहेड कहा जाता है, ये जो साइड में है, ठीक है ना, ये जहां पे सर दर्द करता है, डेट इज टेम्पोरल या इसे टेम्पल कहा जाता है। आंखें जहां रहती हैं उसे ऑर्बिटल या ऑकुलर कहा जाएगा। ओटिक, कान वाला पार्ट को ओटिक कहा जाता है। चिक, गालों को बक्कल कहा जाएगा, नाक को नजल कहा जाएगा, माउथ को ओरल कहा जाएगा, ठीक है ना। अब थोड़ी को चिन को क्या कहा जाता है, मेंटल कहा जाता है। ब्रेस्ट बोन है ना, जो छाती की बोन होती है हम लोगों की, ये इसको कहा जाता है स्टर्नल। देन मेमोरी ब्रीस्ट, ठीक है ना, फीमेल में जो ग्लैंड पाई जाती है जिसके ब्रेस्ट बने हुए होते हैं उसको मेमोरी ग्लैंड्स कहते हैं, तो मेमोरी नाम है यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पे जरा बात को ध्यान रखना, ये जो हिस्सा है that is called thoracic, chest कहा जाता है, और यहां से लेके यहां तक का हिस्सा ये ट्रंक, ठीक है ना। ट्रंक पार्ट बार बार आएगा, ध्यान रखना। ट्रंक मतलब हम लोग कह सकते हैं, जब ट्रंक की बात करेंगे तो हम लोग इतनी पूरी बॉडी को ले सकते हैं एक तरह से। ये पूरा पार्ट हमारा जो मेन हमारा धड़ है, इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, ट्रंक बोल देते हैं। ये पेट वाला हिस्सा डेट इज एब्डोमिनल पार्ट है, ठीक है ना। ये वाला पार्ट जो होता है पेल्विक कहलाता है या पेल्विस, यानी कि पेल्विक मतलब ये जो कमर है हमारे पास, पेल्विक मतलब ये जो हमारा कमर वाला हिस्सा है ये, this is called the pelvic या पेल्विस। ये सारे टर्म्स हमारे अभी आने वाले जो चैप्टर्स आएंगे, बोन, हड्डियां, मसल्स, उसमें सारे टर्म्स से रिपीट होंगे, ध्यान रखना इनको, ठीक है ना। तो पेल्विक हमारा जो कमर की हड्डी वाला पार्ट होता है उसे पेल्विक कहा जाता है। आगे आते हैं अम्बिलिकल, जो हमारा नेवल पार्ट होता है, ठीक है, इसको थोड़ा रब कर देता हूं मैं, ठीक है। अम्बिलिकल मतलब नेवल, जहां पे हमारा बचपन में हमारी नाल जो नाभि से जुड़ी हुई होती है उसे नेवल कहा जाता है। कॉक्सल, ये वाला पार्ट है जो, ठीक है ना, इसको हम कॉक्सल या हिप बोल देते हैं। इंग्विनल या ग्रोइन, जो जहां पे ना जैसे टांगे उठाएं तो जो जांगों वाला पार्ट होता है हमारा, जहां पे जॉइंट्स रहती है हमारी थाई, और ये दिखाई पड़ रहा हूं मैं, हमारी थाई और ये धड़ जहां जुड़ा रहता है, जॉइंट सा रहता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ग्रोइन बोलते हैं। ये थंब बोल लो या पॉलेक्स बोल लो, ठीक है, इसे मैनुअल, इतने हाथ को या हैंड बोल लो। देन जो ये वाला पार्ट आता है प्यूबिक, ठीक है ना, जहां पे प्यूबिक, जहां पे प्यूबिक हेयर्स, जहां पे हेयर ग्रो करते हैं बाद में, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्यूबिक हेयर, है ना, जो यहाँ पे बोन टाइप से दिखाई पड़ती है हमको, ठीक है। ये हो गया इसका फ्रंटल व्यू, सामने से क्या क्या चीज दिख रही है। अब बात करते हैं पीछे वाले पार्ट की। तो ऊपर तो वही है सेफेलिक हेड और सर्वाइकल गर्दन, ऑसिपिटल बेस ऑफ स्कल। जो सर का हमारे पीछे का ये होता है बेस, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑसिपिटल बोलते हैं। अब देखो ये पीछे बखे होते हैं ना हमारे ये, ठीक है ना, ये जो इस तरह से बखौरे निकले हुए होते हैं, ठीक है, डेट इज स्कैपुलर, इसको हम शोल्डर ब्लेड भी कहते हैं, ठीक है। ये बीच की रीढ़ की हड्डी गई हुई है, डेट इज वर्टिब्रल या स्पाइनल कॉलम कहते हैं। ये डॉर्सल, डॉर्सल मतलब पीछे का बैक, डॉर्सल वर्ड इस्तेमाल होता है बैक के लिए, डॉर्सल वर्ड इस्तेमाल होता है पीछे वाले पार्ट के लिए। देन जो कोहनी है हमारी, ठीक है, ओलेक्रनल और क्यूबिटल, जो कोहनी के पीछे वाला हिस्सा है, है ना, पूरी एक टर्मिनोलॉजी होती है। सैक्रल जो ये कमर वाला हिस्सा है, ठीक है ना, ये ऊपर लंबर, देन ये इसको हम लोग लैम्बर या वो भी कहते हैं, then sacral between the hips, hips के बीच वाला जो पार्ट आता है जहां कई बार हल्का सा गैप या गड्ढा जैसा दिखाई पड़ता है, ठीक है, डेट इज सैक्रल। ये जो आ, ये पार्ट है, ये जो मसल्स होती है, इन मसल्स को ग्लूटियल कहा जाता है मेडिकल टर्म में। हम लोग बटक बोल देते हैं, हिंदी में नितंब बोल देते हैं, ठीक है ना, तो बटक हो जाता है ये, ठीक है। जस्ट उसके नीचे की तरफ एंड की तरफ जाएंगे तो पेरिनियल रीजन, जहां पे एनस और एक्सटर्नल जेनिटेलिया, एनस है ना, जहां से फीसिस पॉटी बाहर होती है, वो वाला जो पार्ट होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, पेरिनियल। देन जो पीछे वाला पार्ट है, जो हम लोग पीछे खड़े होते हैं, जिसे हम पॉप्लिटियल भी कहते हैं, हॉलो और बिहाइंड द नी, नी के पीछे होता है और हल्का सा खोखला सा रहता है। और इसके पीछे वाला पार्ट ये क्या होता है, ठीक है, इसे हम काफ भी कहते हैं, पता होगा, इसे हम सुरल का, सुरल नाम दिया गया है। देन ये पीछे वाला पार्ट है, इसे सोल कहते हैं, जो नीचे वाला पार्ट है इसे प्लांटर भी बोल देते हैं, ठीक है, इसको हम लोग हील बोल देते हैं। प्लांटर ये साइड में है, सोल है ना, सोल हमारे साइड वाला पार्ट है, और ये हील जो है हमारा जस्ट पीछे वाला पार्ट है। यहां से लेके यहां तक नीचे वाला, इसे लोअर लिम्ब, लिम्ब मतलब होते हैं हाथ या पैर। लोअर लिम्ब में हमारे नीचे वाला पैर, नीचे वाला पार्ट आ गया, अपर लिम्ब में हमारा हाथ आ गया। ये डॉर्सम, हाथ के पीछे वाला बैक ऑफ हैंड क्या कहलाता है, डॉर्सम। तो बहुत सारे टर्म्स हैं, जैसे अभी हैंड का इस्तेमाल ना करके डॉर्सम बोल देगा वो, लिम्ब का इस्तेमाल करेगा, बटक के लिए ग्लूटियल का इस्तेमाल करेंगे हम लोग, ठीक है ना। तो ये सारी टर्मिनोलॉजी तुमको बेसिक पता होनी चाहिए, पहली चीज। अब ये तो होगी बॉडी के पार्ट्स, ठीक है ना। अब आते हैं, ये इतने थोड़े से इंपॉर्टेंट नहीं थे लेकिन इनका कहीं ना कहीं टर्म इस्तेमाल होगा। अब हम लोग आते हैं, इसी को थोड़ा सा और देख लेते हैं कि इसमें क्या क्या बातें बता रहा है ये। तो क्या कह रहा है, the principal region are the, जो मेन रीजन होते हैं वो कौन से हैं, हेड, नेक और ट्रंक। ट्रंक पता है ना, ठीक है ना, ये ध्यान रखना, ट्रंक बार बार आएगा, मैं फिर कह रहा हूं मैं, है ना। ट्रंक कौन सा है, यहां से लेके यहां तक का ये पूरा पार्ट क्या है, ट्रंक है, ठीक है। The head consist of skull and face, वही सारी बातें, हेड में क्या क्या होता है। अब इसको अगर तुम इसको अच्छे से समझ लिया है तो हेड के अंदर क्या है, स्कल एंड फेस, इसी को लिखना है हमको।
ठीक है, कौन कौन से पॉइंट है वो देख लेते हैं। The skull encloses protect the brain. Skull enclose करता है, अपने अंदर रखता है और प्रोटेक्ट करता है किसको, ब्रेन को। The face is the front portion of the head. जो चेहरा है हमारा हेड का फ्रंट पोर्शन है। That include the eye, nose, mouth, forehead, cheeks and chin. ये सारी चीजें हमारे हेड में काउंट की जाती हैं, फेस में, सॉरी हेड में नहीं, फेस में। ठीक है, आगे आते हैं। The neck support the head and attaches it to the trunk. जो गर्दन होती है ये सर को सपोर्ट करती है और कहां से जोड़ दे रही है, हमारे धड़ से, ट्रंक से जोड़ दे रही है ना। ये मैंने बताया ना, ट्रंक वाला हिस्सा जो होता है। ठीक है, the trunk consist of chest, abdomen and pelvis. तो ठीक है, फिर देख लेते हैं एक बारी, चेस्ट, एब्डोमेन एंड पेल्विस। मैंने बताया ना ये वाला हिस्सा जो है ये क्या है, पेल्विस है। ठीक है, तो आगे आते हैं। Each upper limb, upper limb मतलब दोनों हाथों की बात हो रही है, अटैच टू द ट्रंक। जो अपर लिम्ब होती है ये जाकर के इस ट्रंक से यहां पर आके जुड़ गई है, ये यहां पर आके जुड़ गई है ना, मैंने बताया ना ये पार्ट क्या है, ट्रंक है। ठीक, and consist of the shoulder, और क्या बनाता है, शोल्डर बनाता है, आर्मपिट बनती है, आर्म बनता है। आर्म क्या है, portion of the limb from shoulder to the elbow. यही पार्ट केवल आर्म है, शोल्डर से लेके एल्बो तक। फोर आर्म होती है, फोर आर्म कहां से है, portion of the limb from the elbow to the wrist, elbow से लेकर रिस्ट तक क्या है, ये फोर आर्म है। देन रिस्ट, ये कलाई हमारी, और फिर हैंड, ये पार्ट आया था इसके अंदर। ईच लोअर लिम्ब, अब पैरों की बात कर रहा है ये, attach to the trunk and consist of buttock, ये जाके हमारे ट्रंक से जुड़ता है और क्या बनाता है, सबसे ऊपर हिप बनते हैं हमारे, जिसको बटक कहते हैं। Thigh, thigh portion of the limb from buttock to the knee. Thigh कहां से कहां तक होती है, केवल हमको बहुत अच्छे से पता है, नी से लेकर यहां तक ये पार्ट क्या है, थाई कहलाता है। Leg, leg portion of the limb from knee to the ankle, knee से लेकर के इस घुटने से लेकर के इस एंकल तक का पार्ट क्या कहलाता है, लेग कहलाएगा। इतना पार्ट केवल लेग है। बात समझ में आ रही है? ठीक है, ओके, हम्म, ठीक है। एंकल देन फुट आ जाता है। द ग्रोइन, ग्रोइन क्या होता है मैंने बताया, ग्रोइन में क्या होता है, ग्रोइन में देखो मार्क करता हूं यहां पर, ये देखो ये जो पार्ट है ना, ये मैंने कहा ना जहां पे जॉइंट होता है, ये, ये वाला पार्ट जहां पे टांगे आकर जुड़ती है और टांगे से खड़ी होती है, यहाँ फोल्ड से पड़ जाते हैं ना, तो ये वाला पार्ट क्या कहलाते हैं, ग्रोइन कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, ग्रोइन, जो ये फोल्डिंग से आती है यहां पर। Groin is the area of the front surface of the body, body के फ्रंट सरफेस का पार्ट है, मार्क्ड बाय क्रीज। क्रीज होता है, क्रीज पड़ती है ना शर्ट पे, वैसे क्रीज पड़ जाती है, टांगे उठाते हैं यहाँ पे क्रीज पड़ जाती है। ऑन ईच साइड, दोनों तरफ, where the trunk attach to the thigh, जहां पर ट्रंक आकर के थाई से जुड़ती है वहां पे क्रीज पड़ती है और वहीं पे ग्रोइन बनती है। अब कह रहा है आगे, the anatomical term for body part usually based on Greek. अब ये जो हमको देखा ना हमने यहां पर, जैसे कि बटक को क्या बोला, ग्लूटियल बोल दिया ये, तो ये वर्ड आए कहां से, ये ये एक्चुअली वर्ड कहां से आ रखे हैं, ये आ रखे हैं ग्रीक से, ग्रीक और लेटिन वर्ड है। It may look different from common name for the same part और एरिया। जो कॉमन नाम है उससे कुछ ये अलग हो सकते हैं, दिख सकते हैं या प्रोनाउंसिएशन में आ सकते हैं। ठीक है, एग्जांपल की बात करें, the Latin word axilla Is the anatomical term for armpit. जो बगल होती है आर्मपिट, उसके लिए क्या बोला जाता है? एक्सिला। अब बच्चा फंसता कहां पर है? दस द एक्सिलरी नर्व। अब वो बात बोल रहा है, बार बार लिख रहा है कि एक्सिलरी नर्व, बच्चा समझ नहीं पा रहा। अगर वहां लिख दे कि जो एक नस है बगल से जा रही है, कितना आराम से समझ में आ गया, लेकिन वो लिख रहा है एक्सिलरी नर्व। अब वो बच्चा सोच रहा है एक्सिलरी वर्ड कहीं पढ़ा ही नहीं, बॉडी के किस हिस्से को एक्सिलरी कहते हैं पता नहीं हमको, ठीक है ना। तो एक्सिलरी नर्व का मतलब हो गया जो नस हमारी बगल से होती हुई जा रही है, is one of the nerve passing within the armpit, जो आर्मपिट के अंदर से होती हुई जा रही है। इसी तरीके से if you receive a tetanus shot on your gluteal, कहा जाएगा कि, अ, जो टीका है वो ग्लूटियल पार्ट पे लगा दो, यानी कि ग्लूटियल रीजन का मतलब क्या होगा, the injection is in your buttock. Injection कहां लगने वाला है? वो बटक पे लगने वाला है। बात समझ में आई? तो क्यों ये सारे टर्म्स जरूरी हैं? Okay, now directional term. Direction के हिसाब से हम चीजों को कैसे समझे, यानी कि एक इंसान को खड़ा कर दें तो कुछ टर्म्स तुम लोग सुनते आए होंगे। टू, अब डायरेक्शनल टर्म की जरूरत क्यों पड़ती है? To locate various body structure. मैं कहना चाहता हूं मेरा सर कहां पर है, कैसे बोलूं मैं, ठीक है। Anatomist use specific directional term, वो खास डायरेक्शन की टर्म्स को इस्तेमाल करते हैं जो डायरेक्शन बता देते हैं। That describe the position of one body part relative to the another, जो बॉडी के एक पार्ट की पोजीशन दूसरे बॉडी पार्ट के पोजीशन के रिस्पेक्ट में डिस्क्राइब कर देती है। जैसे यहां समझते हैं, जैसे मैं बोलता हूं सुपीरियर, सुपीरियर का मतलब क्या हो जाएगा? अबव। सुपीरियर मतलब अबव हो जाएगा, या टुवर्ड्स द हेड, या जो चीजें सर की तरफ है उसमें बोलो सुपीरियर, ठीक है। स्कल भी हो गया, एस से याद रख सकते हैं, सुपीरियर या एस स्कल। इंफीरियर बिलो या away from the head. Inferior बोलने पर जो नीचे की तरफ की बातें होंगी वो क्या होगा? इंफीरियर। जो दूर होती हैं उसको हम लोग काउडल ही बोल देते हैं, ठीक है ना, क्या बोल देते हैं? काउडल। क्या ये डायग्राम दिखाई पड़ रहा है? ठीक है। इंफीरियर, यहां से अगर हम एक कट लगाएं तो नीचे वाला पार्ट इंफीरियर है जो दूर जाता जा रहा है, जो सबसे दूर होता है इसको हम लोग कई बार काउडल भी बोल देते हैं। जो सबसे टॉप पे ऐसे ऊपर जाते हैं उसे हम लोग क्रैनियल या सुपीरियर या सुपीरियर बोलते हैं, ठीक है। जनरली क्या है, जो पार्ट सर की तरफ होगा वो सुपीरियर, जो पार्ट लेग की तरफ जाएगा वो इंफीरियर कहलाएगा। तो इंफीरियर में याद करने का तरीका, इंफीरियर मतलब एफ फ्लोर आता है, फ्लोर क्या होती है? हमारी जमीन होती है। क्लियर है? अब सुपीरियर इंफीरियर अगर समझ में आ गया तो अब बाकी बातें भी कर लेते हैं हम लोग। कुछ और क्या टर्म है, देखो यहां पे क्या रहेगा, सुपीरियर ऊपर इंफीरियर नीचे। अब देखो ये मेन ट्रंक वाला पार्ट था, this is a main trunk. इस ट्रंक से दूर जाएंगे तो ये आ गया डिस्टल, इस ट्रंक की तरफ जाएंगे जहां जॉइंट अटैच हो रहा है तो हम लोग क्या कहेंगे, प्रॉक्सिमल। डिस्टल पार्ट, कई बार टर्म आएगा कि ये मेरी बॉडी का डिस्टल पार्ट है, यानी कि एंड पार्ट जा रहा है, जहां से अटैच है उससे दूर कह लो, या मेरे जहां से ये ट्रंक से जुड़ा हुआ है उससे दूर कह लो। और मैं कहूंगा कि जो मेरा शोल्डर है ये कैसा है, प्रॉक्सिमल है। तो प्रॉक्सिमल का मतलब क्या होगा कि ये मेरा एकदम धड़ से यानी कि ट्रंक से जुड़ा हुआ है, या ये जहां पे जॉइंट है वहीं से शुरुआत हो रहा है। ये राइट हो गया, ये लेफ्ट हो गया, ठीक है। अब आते हैं कुछ और बातें समझते हैं। अरे चलो, इसको बड़ा कर लें थोड़ा सा, ठीक है। अब देखो बॉडी को बीचों बीच में से कट लगाते हैं, जो ये देखो ये कट लगा हुआ है, इसको हम लोग कहते हैं मिड लाइन, ठीक है ना। तो जो पार्ट जैसे मेरी नाभि है ये बिल्कुल मिड लाइन पे, तो मैं कहूँगा मीडियल, यानी कि बिल्कुल मिड लाइन पे। और मिड लाइन से जितना दूर जाएगा तो मैं क्या कहूँगा, लेटरल, यानी कि इस तरफ बढ़ता जा रहा हूँ तो लेटरल, ठीक है, और इसकी तरफ आ रहा हूँ, मिड लाइन की तरफ आ रहा हूँ तो मीडियल, फिर मिड लाइन से दूर जा रहा हूँ तो लेटरल, मिड लाइन की तरफ आ रहा हूँ तो मीडियल। बात समझ में आ रही है? मिड लाइन की तरफ आएँगे तो मीडियल, ठीक है, पोजीशन बता रहे हैं हम लोग, बॉडी से दूर जा रहा होगा तो लेटरल, ठीक है। तो हम देख सकता हूं ये जो पार्ट है मेरा डिस्टल हो गया और ये वाला पार्ट मेरा क्या हो गया, प्रॉक्सिमल हो गया, ठीक है। अगर अब लेटरल व्यू ले लें हम लोग, तो अब देखो जो एनिमल्स होते हैं ना उसमें एंटीरियर और वेंट्रल दोनों अलग पार्ट हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन ह्यूमंस में anterior is equal to ventral, confuse नहीं करना। जो हमारा सामने का पार्ट है इसी को हम एंटीरियर बोल देंगे या वेंट्रल बोल देंगे, पीछे वाले पार्ट को डॉर्सल या पोस्टीरियर, यानी कि जो मेरी बैक है उसको मैं पोस्टीरियर या डॉर्सल नाम से बुलाता हूं, ठीक है। लेकिन अगर हम एनिमल्स की बात करें, अगर, अगर देखता हूं मैं यहाँ पर एनिमल्स का कोई मैंने डायग्राम लिया है कि नहीं, एनिमल्स की बात करते हैं, लेट एक एग्जांपल ले लेते हैं छोटा सा। सपोज, अ, डायग्राम तो मेरा अच्छा नहीं है, मैं क्या बनाना चाह रहा था और क्या बन गया, चलो ये जो भी बन रहा है <laughs> सपोज जो बन गया ये, ठीक है। अब इसमें जो इसका ये वाला पार्ट होता है ना, मुँह वाला पार्ट, मान लो यहाँ पे इसका मुँह है ये, तो ये वाला पार्ट कहलाता है एंटीरियर जानवरों में, ठीक है ना। ये नीचे वाला पार्ट होगा ये कहलाता है वेंट्रल, और ऊपर वाला पार्ट कहलाता है डॉर्सल, और ये पीछे वाला पार्ट कहलाता है एंटीरियर हो गया, ये हो गया पोस्टेरियर। तो जानवरों में ये चारों नाम अलग होते हैं, बट इंसान में क्या है, डिस्टल, ये क्या कहते हैं, इंफीरियर और सुपीरियर और एंटीरियर आगे वाला, पोस्टीरियर पीछे वाला। क्योंकि अब यहाँ आगे जो है एंटीरियर यही है, ठीक है ना, लेकिन यहाँ पे एक नीचे वाला पार्ट भी है, तो नीचे तो हमारे कुछ है ही नहीं, नीचे पैर है, तो आगे वाला पार्ट एंटीरियर कह लिया, या इसी को हमने क्या बोल दिया, अब देखा है तो इसको ऐसे खड़ा कर दूँगा तो ये एंटीरियर हो जाएगा और ये वेंट्रल। तो ये नाम पक्का ध्यान रखना, posterior is equal to dorsal, anterior is equal to ventral. बात समझ में आ रही है किस पार्ट को क्या कहा जा रहा है, यही है बेसिक टर्मिनोलॉजी। आगे आते हैं, ओके। अब ये डेफिनेशन है एक एक लाइन की, ठीक है, जो तुम लोग क्या करोगे फटाफट इसको देख लेते हैं क्या बोल रहा है ये। तो देखो, superior towards the head, head की तरफ और upper part of a structure. Example, the heart is superior to liver, यानी कि मैं क्या कहूँगा, हार्ट is, यानी कोई चीज अगर ऊपर है तो heart is superior to liver, liver से ऊपर है, यानी कि हेड की तरफ है, ज्यादा क्लोज, ठीक है। Then inferior, away from the head और lower part of a structure. Stomach is inferior to lungs, जो स्टमक है वो लंग्स से इंफीरियर है, यानी कि इंफीरियर यानी कि पैर की तरफ ज्यादा क्लोज कौन है, स्टमक है। बात समझ में आ रही है?
ठीक है ना। Anterior nearer to at the front of the body, जो फ्रंट ऑफ बॉडी के क्लोज है। The sternum breast bone is anterior to heart, ठीक है ना। जो ब्रेस्ट बोन है ये, ये एकदम सामने होती है, हार्ट थोड़ा इसके पीछे होता है। इस हड्डी जो होती है वाली हड्डी इसके पीछे होता है। तो सबसे आगे कौन निकल के आ गया? स्टर्नम, ये बीच की जो बोन होती है, ठीक है। देन पोस्टीरियर, पीछे वाला, the oesophagus food pipe is posterior to trachea, वो फूड पाइप उसके पीछे होता है, ठीक है, ये आगे रहेगा। Nearer to the back of the body, back of body के ज्यादा पास होगा। मीडियल, बीच की line, nearer to the mid line, medial मतलब जो मिड लाइन के बिल्कुल करीब है। An imaginary vertical line that divide the body into equal right and left side. Mid line किसे कहा जाता है? अभी मैंने दिखाया था, जो एक ऐसी इमेजिनरी लाइन होगी जो बिल्कुल बीच में से आधा आधा काट रही होगी। जो चीजें इसके पास होंगी उसे मीडियल कहा जाएगा, जो चीजें इससे दूर होंगी उसे प्रॉक्सिमल कहा जाएगा। Lateral, farther from the mid line, mid line से जो दूर है, ठीक है। Lungs are lateral to the heart, lungs are lateral to the heart. अब ये जो भाषा का इस्तेमाल होगा ना तुम्हारी लैंग्वेज में, जब हम पढ़ेंगे इसको और आगे डिटेल में, तो बच्चा समझ नहीं पाता लंग्स आर लेटरल, तो लेटरल मतलब साइड भी होता है, जो लंग्स है हार्ट के साइड में, ऐसे ही बच्चा समझ लेता है। बट रियल मीनिंग क्या है कि जो, अ, लंग्स है वो मिड लाइन से काफी दूर है, एक्चुअल बात ये हो गई। क्लियर है? आगे आते हैं, लेटरल हो गया। इंटरमीडिएट बिटवीन टू स्ट्रक्चर, दो स्ट्रक्चर के बीच में उसके लिए टर्म क्या इस्तेमाल होता है? Intermediate. The transverse colon is intermediate to the ascending and descending colon. जो ट्रांसवर्स कोलोन होता है, ठीक है ना, कोलोन अगर तुम्हें याद हो, जिससे हमारी ये इस तरीके से है ना, और ये एनएस रहता है, है ना, तो ये ट्रांसवर्स कोलोन ये इन दोनों के बीच में होता है। ये एनएस बनेगी जहां से हमारा पॉटी पास होती है। Then, uh, ipsilateral on the same side of the body as another structure, same side पे कोई दूसरा स्ट्रक्चर हो। The gall bladder and ascending colon are ipsilateral, दोनों एक ही साइड में है। Contralateral on the opposite side of the body from another structure. The ascending and descending colons are contralateral, ये असेंडिंग कोलोन ये डिसेंडिंग कोलोन दोनों क्या है, अपोजिट साइड में, एक लेफ्ट में और एक राइट में होता है, ठीक है। तो इप्सिलेटरल हो गया, कॉन्ट्रालेटरल हो गया। प्रॉक्सिमल मैंने बताया जो पास में होगा, nearer to the attachment of limb to the trunk, nearer to the origination of the structure, यानी कि जहां से कोई स्ट्रक्चर जो बन रहा है या ट्रंक के जो जितना पास है उसे हम क्या कहेंगे, प्रॉक्सिमल कहेंगे। द ह्यूमरस यानी कि आर्म बोन जो होती है इज प्रॉक्सिमल टू रेडियस, ठीक है, तो वो क्या है, ज्यादा पास में है रेडियस से। डिस्टल मतलब जो दूर है, फार्दर फ्रॉम द अटैचमेंट, जो यहां से जॉइंट से जितना दूर होगा, of the limb to trunk, farther from the origination of the structure, या जहां से ये स्ट्रक्चर बन रहा है इससे कितना ये दूर है। द फेलेंजेस फिंगर बोन्स, जो फिंगर बोन्स है are distal to the carpals, ठीक है, जो हमारी कार्पल्स हैं उससे ये काफी दूर है।
Now superficial towards on the surface of the body. Superficial का मतलब क्या होगा, जो बॉडी के सरफेस पे चीजें पाई जाएंगी, और डीप मतलब away from the surface of the body, जो बिल्कुल अंदर पाई जाएंगी, उसके लिए क्या टर्म इस्तेमाल होगा, डीप। तो बेसिक अगर कहूं मैं जो टर्मिनोलॉजी में है, ये सारे टर्म्स इंपॉर्टेंट है जो तुम्हारे वन मार्क्स क्वेश्चन के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और वो जो क्या था, जब हम आगे जैसे जैसे हैप पढ़ते जाएंगे तो सारे टर्म्स आते जाएंगे, ठीक है। उनको बार बार बीच में थोड़ा बहुत होगा तो बताता चलूंगा, लेकिन बार बार बताने से क्या होगा, टाइम वेस्ट होगा। तो सारी चीजें यहां पर कवर होती जा रही हैं, अच्छे से दिमाग में सेट कर लेना है। आगे आते हैं प्लेन्स, ठीक है ना। ये तो क्या हो गया हमारे, ऊपर क्या था हमारे पास, okay, directions, direction left right, ऊपर नीचे डायरेक्शन होगी। Now plane, हम लोग क्या करते हैं, जब हमको स्टडी करनी होती है तो हम लोग बॉडी को ना कई सारे पार्ट्स में कट करते हैं, इमेजिनरी लाइन होती है बॉडी के। देखो एक होती है जो बॉडी के सर, यानी कि बिल्कुल मेरे से ऐसा ऐसा आमने सामने ऐसे एक लाके बीच बीच में काट दो, तो that is sagittal plane, ठीक है ना, ठीक है। अब उसके बाद अगर एक आर पार ऐसी ऐसी लंबी लंबी बीचा बीच में से मेरे ऐसे करोगे तो ये वाला पार्ट तो बिल्कुल इसको ऐसे बीच में से काट रहा है लेफ्ट से राइट जाते हुए, इसको हम लोग क्या कहते हैं, कोरोनल प्लेन कहते हैं। और एक ऐसा पार्ट जो बॉडी को ऊपर और नीचे वाले पार्ट में काट दे उसको हम लोग क्या कहते हैं, ट्रांसवर्स प्लेन कहते हैं, ठीक है। बस अगर ये दिमाग में सेट हो जाएगा। अच्छा, इसके नीचे एक मैंने वो भी दे रखा है, कैसे याद करोगे, एस और सी। देखो ये दोनों लंबे लंबे हैं, एस है ना सैजिटल, ये ऐसा ऐसा काट रहा है, और कोरोनल ऐसे ऐसे काट रहा है, यानी कि ये दोनों कैसे काट रहे हैं, वर्टिकल काट रहे हैं, लंबाई में काट रहे हैं। और ये क्या है, टी, ये कैसा काट रहा है, बेड़ा बेड़ा काट रहा है, हॉरिजॉन्टली काट रहा है, है ना। ये कैसा काट रहा है, हॉरिजॉन्टल काट रहा है। तो अब देखो इसमें क्या है, सैजिटल में क्या क्रिएट होगा, लेफ्ट राइट क्रिएट होता है, ठीक है ना। कोरोनल में क्या क्रिएट होगा, इसमें वेंट्रल और डॉर्सल क्रिएट होता है, आगे वाला और पीछे वाला, या यूं कह लो एंटीरियर और पोस्टीरियर क्रिएट होता है। बात समझ में आ रही है? सैजिटल काटेंगे तो इसको ऐसे याद रखो, जो डीएसआर एसएलआर है ना, सैजिटल में लेफ्ट राइट क्रिएट होंगे तो इजीली याद हो जाएगा। अच्छा लेफ्ट राइट क्रिएट हो रहे तो ऐसा ऐसा कटेगा। कोरोनल में कैप याद कर लो, ठीक है ना, एंटीरियर और पोस्टीरियर जब हम सैजिटल काटेंगे ऐसे बीच में से तो एक आगे वाला हिस्सा हो जाएगा और एक पीछे वाला हिस्सा हो जाएगा, ठीक है। बाद वही बच गया ट्रांसवर्स, इसमें क्या हो जाएगा, इंफीरियर और सुपीरियर, ऐसा ही में डिवाइड करेगा ये, ऊपर और नीचे। क्लियर है बातें? आओ, what are body planes. Planes क्या है? तो प्लेन का मतलब ये जब ऐसा लंबा लंबा काटते तो ये प्लेन हो गया। प्लेन का मतलब समझना, देखो जरा, अगर हम गौर से देखें तो ये हो गया मेरे पास क्या, this is Y axis, this is X axis, और जो इधर निकल के आ गया ये जेड एक्सिस, है ना। तो ये प्लेन्स में काट दिया, एक्स वाई प्लेन में काट रहे हैं, तो उसी उसी वजह से इसका नाम पड़ गया प्लेन।
आगे आते हैं, body planes are imaginary line. ये कैसी लाइंस हैं? ये इमेजिनरी लाइंस है drawn through the upright body that is in anatomical position, ठीक है ना। जो एक खड़ी हुई बॉडी होती है, जब उसके अंदर से हम एक इमेजिनरी लाइन मान के चले कि ऐसे ऐसे काटे अगर बॉडी को, तो उनको हम लोग प्लेन बोल देते हैं, जब वो एनाटॉमिकल पोजीशन में खड़ा होगा। The major planes are imaginary lines run vertically और हॉरिजॉन्टली। जो मेजर, जो मेन प्लेन्स है, प्लेन कई तरीके के हो सकते हैं, लेकिन मेन प्लेन्स क्या होंगे, तो हॉरिजॉन्टली होंगे या वर्टिकल होते हैं, तो तीन ही पाए जाते हैं। There are also oblique plane, तिरछे प्लेन भी होते हैं that can run at any angle. किसी भी एंगल से काटो, केवल हॉरिजॉन्टल वर्टिकल ना हो, आड़ा तिरछा काटो तो वो क्या कहलाता है, ऑब्लिक। ऑब्लिक का मतलब होता है तिरछा, ऑब्लिक का मतलब क्या है, तिरछा, लिख लो। The planes divide the body into different sections और पोर्शन, अलग अलग सेक्शन और पार्ट में डिवाइड कर देता है। अब देखो अगर गौर से देखें तो ये वाला पार्ट एक अलग हो गया, इतना इतना, ठीक है ना, इतना, ये वाला पार्ट एक अलग हो गया, तो सेक्शन डिवाइड हो रहे हैं, ठीक है ना, इसके पार्ट डिवाइड हो रहे हैं, ठीक है। For example the plane might divide the body into right and left side. अब जो सैजिटेलियल प्लेन है ये लेफ्ट राइट में डिवाइड कर देगा बॉडी को, बात समझ में आ रही है। तो आ, वो दे दिया जो तुम्हारा ये होगा left right section, upper and lower section और फ्रंट और बैक सेक्शन। तो इन तीन पार्ट में काट सकता है, इंफीरियर सुपीरियर जो मैंने ऊपर बताया है, depending on the direction of the cut. Direction of cut किस टाइप का, उस हिसाब से क्या हो जाएगा, बॉडी मेरी डिवाइड हो जाती है। अब the body planes provide different views. अब प्लेन में कट करने से हमको अलग-अलग व्यू समझ में आता है, अच्छा ये ऐसा है, ये ऐसा है, और section of the body which then allow us to describe the location और डायरेक्शन ऑफ एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर और फीचर्स। अब एनाटॉमी में जब जाते हैं, ठीक है ना, अंदर घुसते हैं हम लोग, तो हमको क्या है, स्ट्रक्चर को डिस्क्राइब करने में आसानी होती है। अच्छा ये थोड़ा सा एंटीरियर से थोड़ा सा पीछे है, ये पोस्टीरियर से थोड़ा सा और आगे है, तो हमको क्या है यहाँ पर जो अंदर एनाटॉमिकल चीजें होती हैं उसको हम और अच्छे से बता पाते हैं, उनकी लोकेशन और एग्जैक्टली समझ पाते हैं हम लोग। बात समझ में आ रही है? आगे आते हैं, व्हाट आर बॉडी सेक्शन। तो बॉडी सेक्शंस क्या होता है मैंने बताया, कट लगने के बाद जब प्लेन से काट देते हैं, जो पार्ट तैयार होते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, body section. Sections are the portion और स्लाइसेस। स्लाइसेस मतलब क्या हो गया, चिप्स जैसे जो कट होता है, of the body created by cut through the plane. जब हम कट लगा देते हैं उसके बाद जब कट लगाने के बाद इमेजिन करो सारे पार्ट अलग अलग कर दो जो कट गए, तो वो क्या मिल गया हमको, सेक्शन मिल गए बॉडी के। So there could be right और लेफ्ट सेक्शन है ना, राइट लेफ्ट कौन करेगा, सैजिटल, अपर एंड लोअर कौन करेगा, हॉरिजॉन्टल वाला, फ्रंट एंड बैक साइड कौन करेगा हमारे पास, कोरोनल वाला। Which plane the cut was made, किस प्लेन से काटा उसके हिसाब से हमको सेक्शन मिल जाएंगे। Section allow us to look different view of the body depending on the direction of the cut. ये भी हमें क्या है, डिफरेंट व्यू ऑफ देखने में हमारी हेल्प कर रहा है। तो तीन मेन टाइप के प्लेन है, यहाँ पे समझ, समझ पा रहे होगे, जो ऊपर हमने डिस्कस कर चुके हैं। देखो अब क्या है, सैजिटल जो बिल्कुल जो है ना, ये बॉडी है ये अंदर जो ऐसे लंबा लंबा काट देगी, सैजिटल वर्टिकल हो गया, कोरोनल भी वर्टिकल है बट ये बॉडी को ऐसे में काट रही है, ठीक है ना, ये बॉडी अगर सीधी खड़ी हुई है। एंड then transverse, ये येलो वाला क्या है, ट्रांसवर्स हॉरिजॉन्टल। तो याद रखने का तरीका है सेक्शन, सेक्शन से याद रखेंगे एस सी टी, ठीक है ना, तो हमको इजीली याद हो जाएगा। Now sagittal plane, sagittal plane में क्या है, बिल्कुल बीच में से ऐसे आधा आधा काट रही है ये, ठीक है, क्या खासियत है इसकी? वर्टिकल लाइन होती है, run from top to bottom, ऊपर से नीचे की तरफ। एक लाइन बिल्कुल बीचा बीच में से ऊपर से नीचे काट दो तो हमारे पास क्या आ जाएगा? सैजिटल प्लेन आ जाएगा। Divide the body into right section and the left section, दो सेक्शन में डिवाइड करता है, राइट एंड लेफ्ट। अगर ये कट बिल्कुल बीचा बीच से लगता है, जैसे ये वाला कट है, ठीक है ना, तो उसको हम कहते हैं मिड सैजिटल प्लेन। ठीक है, the specific sagittal plane through the mid line of the body, जब बिल्कुल मिड लाइन ऑफ बॉडी से जाएगा तो मिड सैजिटल, ठीक है ना। Any sagittal plane off centre from the mid line, अगर मिड लाइन से हटके है, जैसे ये वाला प्लेन हो गया, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? पैरासैजिटल। पैरा मतलब बाजू से, जो मेन मिड लाइन था उससे जरा सा हट करके किनारे से लग के लगाया है, तो इसको हमने क्या कहा? Parasagittal plane. Any sagittal plane off centre from the mid line, जो मिड लाइन से हट करके है। बात समझ में आई? Now coronal, coronal में क्या हो गया, ये ऐसा लंबा लंबा काटेगा, ठीक है ना, मतलब ऐसा मान के चलो कि एक ब्लेड लो और ऐसा लंबा लंबा काट दो इसकी बॉडी को, है ना, यानी कि ब्लेड लो और ऐसा लंबा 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 काटो बीच में से लगा करके, इमेजिनरी लाइन, ठीक है। तो वर्टिकल लाइन रन्स फ्रॉम, हम्म, ठीक है, top to bottom and right to left, है ना, टॉप से बॉटम भी रहता है और राइट से लेफ्ट भी रहता है। Divide the body into front anterior section and the back posterior section. जब ऐसा सा कट जाएगा तो एक पार्ट आगे आ गया और एक पार्ट पीछे रह जाएगा, क्लियर है। ऐसा ऐसा काटा, देखो यहाँ पे क्लियर हो गया, ये ऐसा ऐसा काटा तो ये क्या आ गया, इसका फ्रंट है, ये बैक है, यानी कि इसका फ्रंट हो गया और ये इसका बैक हो गया। फ्रंट मतलब फ्रंटल व्यू, साइटल से साइड व्यू, ऐसे हम याद रखेंगे। तो कोरोनल और फ्रंटल प्लेन, ये बात समझ में आई हमें कि कैसा कट होता है ये, ठीक है, ये उसकी खासियत हो गई। Now next आता है हमारे पास ट्रांसवर्स प्लेन। ट्रांसवर्स प्लेन में क्या है हमारे पास, ट्रांसवर्स कह लो या एक्सियल कह लो या हॉरिजॉन्टल कह लो, ठीक है ना। तो ऐसे कैसे याद रखेंगे, हॉरिजॉन्टल लाइन एक्स का एक्स एक्सिस, मतलब हम इसको एक्स एक्सिस पे ऐसे काटते हैं ना, जनरली हम लोग क्या लेते थे छोटे पे एक्स एक्सिस ऐसे लेते थे, है ना, ये एक्स होता था और ये वाई होता था। तो एक ऐसा कट इमेजिन करो, एक ऐसा ग्लास लिया और ऐसा कट लगा दिया है ना, लंबा लंबा सा, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, एक्सियल और हॉरिजॉन्टल प्लेन कहते हैं। Run from right to left, ये राइट से लेफ्ट की तरफ मूव करेगा। Divide the body into top, superior और एक इंफीरियर, टॉप और इसमें डिवाइड कर देता है। ये बात समझ में आ गई। तो टॉप और bottom, transverse, top view, frontal, front view, sagittal, ठीक है, इसकी याद कर लेना, ठीक है। तो ये याद करने के लिए जब ट्रांसवर्स कट लगेगा तो top view, frontal, front view, sagittal है तो साइड व्यू मिलता है हमको, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो ये ट्रांसवर्स प्लेन में क्या खासियत रहेगी, बॉडी में कैसे सेक्शन मिलेंगे, कोरोनल में कैसे मिलेंगे, सैजिटल में कैसे मिलेंगे। इसके अलावा ये तो तीन मेन हो गए। इसके अलावा एक आता है longitudinal, any plane perpendicular to the transverse plane. तो अगर इस ट्रांसवर्स प्लेन के कोई भी परपेंडिकुलर लंबा लंबा 90 डिग्री पे कोई कट मार दें तो वो क्या हो जाएगा, लॉन्गिट्यूडनल कहलाएगा। तो हमको साफ साफ दिख रहा है दो प्लेन, कोरोनल और सैजिटल प्लेन, ये दोनों लंबे लंबे मारे थे, एक ऐसा मारा था और एक ऐसा ऐसा मारा था, है ना, एक ऐसा मार दिया था, एक ऐसा ऐसा मारा था। तो ये दोनों क्या हो जाएंगे हमारे पास, लॉन्गिट्यूडनल प्लेन के अंदर काउंट होंगे। अब क्या है ऑब्लिक प्लेन, यानी कि इन तीनों प्लेनों को छोड़ के जो ऊपर हमने करे उनको छोड़ के कहीं से भी आड़ा तिरछा मार दो, वो क्या कहलाएगा, ऑब्लिक प्लेन, देखो यहाँ से कट मार दिया, ऑब्लिक हो गया, ऐसा तिरछा कट मार रहे हैं तो ऑब्लिक, ऑब्लिक मतलब तिरछा। Any plane that is not horizontal और वर्टिकल, ऐसा प्लेन जो हॉरिजॉन्टल ऐसा ऐसा नहीं है, वर्टिकल ऐसा लंबा लंबा नहीं है। Any plane that is not any of the sagittal, coronal और ट्रांसवर्स प्लेन, या हम यूँ कह लें ऊपर जो तीन प्लेन हमने पढ़े, सैजिटल, कोरोनल और ट्रांसवर्स प्लेन, इनमें से कोई प्लेन ना हो तो वो क्या कहलाता है, ऑब्लिक कहलाएगा। क्लियर है? <laughs> ठीक है, टर्म्स है, देखो बेटा बहुत सारे टर्म्स हैं इसके अंदर, पढ़ने तो पढ़ेंगे, मजबूरी है। आगे आते हैं बॉडी कैविटीज, बस ये लास्ट पार्ट है बॉडी कैविटी के बारे में, ठीक है, फटाफट देखते हैं इसको। तो देखो जरा यहाँ पर क्या है हमारे पास, अच्छा ये कलर तो मैंने ले ही लिया है। बॉडी कैविटी क्या होती है देख लें जरा इसे। तो कह रहा है बॉडी कैविटीज आर स्पेसेस, ये जगह होती है बॉडी कैविटी, कैविटी मतलब खोखलापन, डैट इनक्लोज, डैट इनक्लोज मतलब जो रखता है अपने अंदर इंटरनल ऑर्गन। कैविटी होती है ना, जगह बॉडी को हम अंदर से ऑर्गन निकाल दो, हमारी बॉडी अंदर क्या खोखली तो है, उसके अंदर एक जगह पेट लगा है, एक जगह लिवर लगा है, एक जगह पेंक्रियास लगा हुआ है, वो भर दिया गया अंदर, है ना, बाद बाकी हटा दे तो कैविटी है। तो हमारी बॉडी क्या है, एक तरह से कैविटी है, वहाँ पे स्पेस है जिसके अंदर ऑर्गन रखे हुए हैं। Bones, muscles, ligament and other structure separate the various body cavities from one another. Bone, muscles, जैसे कि बोन और मसल मिलकर क्या करते हैं, अलग-अलग कैविटीज क्रिएट करते हैं, ठीक है। Separate the various body cavity from one another, अलग-अलग कैविटीज को अलग-अलग करते हैं। जैसे सबसे छोटी सी बात बनाए, अगर खोपड़ी देखें, खोपड़ी के अंदर क्या ब्रेन, ब्रेन को अगर हटा दें तो अंदर से खोपड़ी क्या है, खोखली है, कैविटी क्रिएट हो गई। तो इस कैविटी को कौन सेपरेट कर रहा है बाकी कैविटी से, ये हड्डी जो है हमारे सर की। तो बोन क्या कर रहा है, सेपरेट कर रहा है दूसरी कैविटी से। एक कैविटी हमारे पेट वाली भी है। तो देखो क्या है, सर वाली कैविटी को क्या कहा गया, क्रैनियल कैविटी, ठीक है। थोड़ा फटाफट देख लेते हैं यहाँ पर। देन डॉर्सल, ये पीछे आ गया तो डॉर्सल बॉडी कैविटी, जो कैविटी पीछे की तरफ होगा उसे डॉर्सल bodycavity कहा जाएगा। ये जो जिसके अंदर बैकबोन, जिसके अंदर है ना ये बैकबोन, इसके अंदर क्या आ रही है, स्पाइनल कॉर्ड आ रही है, तो इसे वर्टिब्रल कैविटी कहा जाता है, ठीक है। अब आगे से आ जाए जरा, क्रैनियल कैविटी, वर्टिब्रल कैविटी, ये चेस्ट वाला पार्ट जो है हमारा थोरेसिक कैविटी कहलाता है। ये सुपीरियर हो गया। मेडिएस्टिनम, मेडिएस्टिनम क्या होता है, अभी इसमें एक डायग्राम भी दिखाऊँगा मेडिएस्टिनम का। ये जो बीच वाला प-, ये नहीं, ये जो पार्ट है, ये जहाँ पे मेनली हमारा क्या है, हार्ट वाला पार्ट है, वो मेडिएस्टिनम कहलाता है, ठीक है। अब ये ल्यूरल कैविटी क्या होता है, लंग्स के ऊपर जो कवरिंग होती है, परत होती है, उसको हम लोग ल्यूरल बोल देते हैं, तो ल्यूरल कैविटी हो गया। पेरिकार्डियल, हार्ट के ऊपर की जो कवरिंग है उसे पेरिकार्डियल कहा जाता है, ठीक है। ये दोनों कैविटी कहाँ है, विद इन द मेडिएस्टिनम, ठीक है। लंग्स काउंट नहीं होता इसके अंदर, ठीक है। पेरिकार्डियल कैविटी विद इन द मेडि, ये है मेडिएस्टिनम के अंदर, ठीक है। अभी और डिटेलिंग में आएँगे। डायफ्राम जो लंग्स को एब्डोमिनल कैविटी से अलग कर देता है, ये पेट की कैविटी। अच्छा, अब होता क्या है हमारे पास, समझना बात को, ये पेट और ये पेल्विक, यहाँ पर ना कोई वो नहीं है, सेपरेशन नहीं है, ये पूरी कैविटी एक साथ काउंट में आती है, ठीक है। तो ये एब्डोमिनल कैविटी, ये पेल्विक कैविटी मिल करके दोनों क्या बनाते हैं, एब्डोमिनो पेल्विक कैविटी बनती है, ठीक है। पेल्विक कैविटी, अब इसके अंदर क्या क्या चीजें होती है सब देखेंगे अभी हम लोग। देन वेंट्रल बॉडी, वेंट्रल मतलब आ गया ना, देखो वेंट्रल वर्ड आ गया, ये वेंट्रल मतलब हमारा फ्रंट वाला पार्ट आ गया। Both thoracic and abdomino pelvic cavity, ventral part के अंदर एक तो थोरेसिक कैविटी भी आ गई, देन हमारे पास ये एब्डोमिनल और पेल्विक कैविटी भी आ गई। अब bodycavity को अगर डिस्क्राइब करने के लिए आ जाए या डिवाइड करने के लिए आ जाए तो हमें दिख रहा है साफ साफ, एक क्या था डॉर्सल है और एक कैसी वेंट्रल कैविटी, दो ही टाइप की कैविटी पाई जा रही है। Cavity in the back of the body, cavity in the front of the body. यहाँ पे कौन है, क्रेनियल ब्रे-, आ, ब्रेन वाली, और ये कौन सी स्पाइनल, जिसके अंदर स्पाइनल कॉर्ड रहेगी। वेंट्रल कैविटी की बात करें तो दो कैविटी है, थोरेसिक और एब्डोमिनल कैविटी। थोरेसिक के अंदर कौन कौन है, एक मेडिस्टिनम कैविटी है और एक ल्यूरल कैविटी है। लंग्स, ल्यूरल में लंग्स रहेंगे, मेडिस्टिनम में ट्रैकिया, इसोफेगस और उसके अंदर हार्ट, पेरिकार्डियल कैविटी के अंदर हार्ट और ग्रेट वेसल्स जो, आ, नसें वगैरह निकलती हैं हार्ट से वो रहेंगी। तो देखो डिवाइडेशन आसान हो गया, ये पहला ये दूसरा, इसके फिर इस कैविटी के अंदर ये दो कैविटी पाई जा रही हैं। अब मेडिस्टिनम के अंदर एक और कैविटी है, पेरिकार्डियल कैविटी। अब एब्डोमिनल में दो कैविटी होती हैं, एब्डोमिनल जिसके अंदर लिवर, स्टमक, पैंक्रियास, इंटेस्टाइन रहता है, और पेल्विक के अंदर ब्लैडर और रिप्रोड ऑर्गन्स, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, रिप्रोड मतलब रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स। ये पेल्विक कैविटी है ना, ये वाला जो पार्ट रहता है, ठीक है, पेट से थोड़ा सा नीचे। बात समझ में आ रही है? तो अब फटाफट इसको हम लोग देखते हैं आगे क्या बोल रहा है ये। अब क्या कह रहा है ये, the cranial bones, the cranial bones form a hollow space. जो सर का क्रेनियल मतलब हमारा सर जो होता है होलो, खोखला स्पेस बनाता है of the head called the cranial cavity. और उसको हम लोग क्या नाम देते हैं, cranial cavity, which contains the brain, जिसके अंदर क्या मौजूद है, दिमाग मौजूद है। The bones of the vertebral column, ठीक है, the bones of the vertebral column जिसको हम बैकबोन भी कहते हैं, form the vertebra spinal canal which contain the spinal cord. जो बैकबोन होती है उसके बीच में इस तरह से छेद रहता है, इतना बड़ा तो नहीं होता, दिखा रहा हूं मैं, ठीक है। उसके अंदर क्या जाता है, वर्टिब्रल कैनाल कहा जाता है उस छेद को, उसके अंदर कौन होता हुआ जाता है, स्पाइनल कॉर्ड। तो एक कैविटी वो होगी हमारे पास। द थोरेसिक कैविटी, चेस्ट वाला पार्ट आ गया, और chest cavity is formed by ribs, यानी कि रीढ़ की, अ, जो हमारे जो ये है छाती की जो हड्डियां होती हैं, the muscles of the chest, chest की जो मसल्स हैं, द स्टर्नम ब्रेस्ट बोन कहते हैं, and the thoracic portion of the vertebral column, vertebral column का जो थोरेसिक पोर्शन है, ये सब मिलकर क्या बना रहे हैं, थोरेसिक कैविटी बना रहे हैं। Within the thoracic cavity the pericardial cavity, उसी कैविटी के अंदर जहां पे हार्ट रहता है उसको हम लोग कहते हैं पेरी, पेरी मतलब अराउंड, कार्डियल मतलब हार्ट, तो पेरिकार्डियल कैविटी। अब fluid filled space that surround the heart, एक और कैविटी पाई जाती है जो फ्लूइड फिल्ड स्पेस होता है, उसमें थोड़ा सा फ्लूइड भी पाया जाता है जो हार्ट को नम रखता है, ठीक है, तो उसके अंदर हार्ट रहता है। The two fluid filled spaces called pleural cavity, one around the each lung. और साथ में क्या होता है, इसमें दो फ्लूइड फिल्ड स्पेस होते हैं, एक स्पेस ये है, ठीक है, इस टाइप से, और एक ये है, ठीक है, तो ये बीच में हार्ट हो जाता है और ये दो स्पेस जो टू फ्लूइड फिल्ड स्पेस बता रहा है कॉल्ड ल्यूरल कैविटी। ये जो कैविटी है लंग्स वाली कैविटी को क्या कहा गया? ल्यूरल कैविटी, और हार्ट वाली कैविटी को क्या कहा गया है? पेरिकार्डियल कैविटी कहा गया है। क्लियर है? आगे आए, ओके, देखते हैं क्या है यहां पर। The central part of the thoracic cavity is an anatomical region called mediastinum. Thoracic cavity का जो सेंट्रल पार्ट है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? मेडिएस्टिनम कहते हैं। क्या कहते हैं? मेडिएस्टिनम। अब देखो जरा यहां पर मेडिएस्टिनम वर्ड बहुत जरूरी है, समझ लो इसको। ये देखो यहां पर ये मार्क क्या हो रहा है, मेडिएस्टिनम दिख रहा है, ये यहां से है, तो ये मैं मार्क कर दूं, ये मार्क हुआ दिख रहा है, ठीक है। यानी कि देख रहे हो इसमें हार्ट आ गया, कुछ हमारी आर्क ऑफ एरोटा आ गया, पल्मोनरी ट्रंक आ गया है, लेफ्ट ऑरिकल आ गया है, ठीक है, लंग्स नहीं आए हैं, मेडिएस्टिनम के अंदर लंग्स नहीं है। बात समझ में आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से हमने मेडिएस्टिनम को समझा कि मेडिएस्टिनम ये बीच का पार्ट होता है। क्लियर है? सारी कैविटीज समझ में आ रही होंगी, इसीलिए मैंने इसमें डायग्राम बहुत सारे रखे हैं ताकि एक एक चीज हमको अच्छे से क्लियर हो जाए। अरे ठीक है। Now the mediastinum contain all thoracic organ. Mediastinum के अंदर चेस्ट में पाए जाने वाले सारे ऑर्गन होते हैं एक्सेप्ट लंग्स देमसेल्फ। लंग्स को छोड़ दें तो बाकी सारी चीजें मेडिएस्टिनम में आ जाती हैं। Among the structures the mediastinum are the heart, oesophagus, कौन कौन आ गया उसके अंदर? हार्ट आ गया, ईसोफेगस आ गया, ट्रैकिया आ गया, थाइमस आ गया, सेवरल लार्ज ब्लड वेसल्स आ गई, ब्लड वेसल्स हैं, enter and exit the heart, जो हार्ट में एंटर कर रही है एग्जिट कर रही है, वो सारी ब्लड वेसल्स भी यहाँ पर आ जाती है। किसके अंदर? मेडिएस्टिनम कैविटी के अंदर। क्लियर है? आओ देखें आगे आप क्या कह रहा है। अब आगे आता है, इस कैविटी को सेपरेट कर देता है यहां से। देखो ये तो वो है रिब्स है ना, जो छाती की हड्डियां होती है, ऐसे कवर करेगा। ये नीचे एक लेयर रहती है इस टाइप से, ये वाली, जिसको हम क्या कहते हैं? डायफ्राम कहते हैं। क्या कहते हैं? डायफ्राम। ठीक है, तो देखो क्या कह रहा है, the diaphragm is a dome shape. Dome मतलब इस तरह कर्व रहेगा, ठीक है। मसल्स होती हैं that separate the thoracic cavity from the abdominal abdominopelvic cavity. Mark करेंगे इसको अच्छे से। जो डायफ्राम होता है वो थोरेसिक कैविटी को और इसके नीचे क्या आ जाती है, एब्डोमिनल, एब्डोमिनोपेल्विक है ना, दोनों कंबाइंड थी, वो कैविटी आ जाती है। The abdominopelvic cavity extend from the diaphragm to the groin. अब देखो फिर से वही वर्ड आ गया ग्रोइन, ठीक है। जो वर्ड भूल रहे हैं फटाक से पॉज करके फटाक से देखने वाली वीडियो। ग्रोइन क्या बताया था मैंने, जॉइंट था, ठीक है, ये वाला, ठीक है। तो ये जो कैविटी आती है कहां से कहां से कहां से कहां, डायफ्राम से लेकर के ग्रोइन तक जो कैविटी रहेगी वो एब्डोमिनोपेल्विक कैविटी रहेगी, ठीक है। एज द नेम सजेस्ट, जैसे कि नाम ही बता रहा है, abdominopelvic cavity is divide into two portion. ये कैविटी दो पार्ट में डिवाइड हो रखी है, even though no wall separate them, यहां तक कि उनको कोई दीवार सेपरेट नहीं कर रही है ना, ये हम पीछे देख चुके हैं।
इस कैविटी को कोई दीवार सेपरेट नहीं कर रही, बट ये दो कैविटी एक साथ है। एक पेल्विक रीजन में है तो पेल्विक कैविटी बोल दिया, एक एब्डोमिनल रीजन में है तो उसे एब्डोमिनल कैविटी बोल दिया है। क्लियर? अब देखें आगे क्या बोल रहा है ये। अब क्या रहा है, द सुपीरियर पोर्शन, जो ऊपर वाला पोर्शन है, द एब्डोमिनल कैविटी, जो सुपीरियर आ गया। अब देखो सुपीरियर मतलब जो हेड की तरफ है, abdominal cavity contains the stomach, spleen, liver, gall bladder, small intestine. इस कैविटी के अंदर क्या क्या पाया जाता है, ये चीज इंपॉर्टेंट है, ठीक है। And most of the large intestine, और ज्यादातर लार्ज इंटेस्टाइन का हिस्सा भी इसके अंदर आ जाता है। द इंफीरियर पोर्शन, यानी कि जो नीचे वाला पार्ट होगा, द पेल्विक कैविटी, इंफीरियर में कौन आ गया, पेल्विक आ गया, contains the urinary bladder, portion of the large intestine and internal organ of the reproductive system. Reproductive system के जो इंटरनल ऑर्गन होते हैं वो पाए जाते हैं, ठीक है। अब क्या कह रहा है, organ inside the thoracic and abdominal pelvic cavity are called viscera. सुना वर्ड विसरा सुना होगा ना, जब पोस्टमार्टम वगैरह होता है हम कहते हैं उसका विसरा, विसरा रख लिया गया है। याद आया विसरा, है ना? कुछ लोग सोचते होंगे हिंदी का वर्ड है। <laughs> Viscera is a English term. आया मजा? विसरा, विसरा सुना है ना, पोस्टमार्टम के टाइम पे इंटरनल ऑर्गन को काट काट के थोड़ा सा रख लिया जाता है उसका देखने के लिए कि क्या रहता है करके। तो विसरा सुरक्षित है या नहीं है, विसरा क्या होता है, ये है किसके अंदर का part, thoracic and abdominal cavity के अंदर के जो ऑर्गन्स होते हैं ये सारे मिलकर के क्या बनाते हैं, विसरा बनाते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, विसरा बोलते हैं। अब एक मेम्ब्रेन भी खास पाई जाती है, उसके बारे में जिक्र कर लेते हैं। Thoracic and abdominal cavity membrane, एक मेम्ब्रेन पाई जाती है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सीरस मेम्ब्रेन। ये डबल लेयर होती है, मतलब दो परतों की एक लेयर चारों तरफ ऐसे करके कवरिंग कर रही होती है, ठीक है। This membrane is called serous membrane, इसको हम सीरस मेम्ब्रेन कहते हैं जो कैविटी में पाई जाती है। सीरस मेम्ब्रेन स्लिपरी होती है, डबल लेयर्ड होती है, membrane associated with bodycavity, bodycavity में ये लेयर पाई जाती है। That does not open directly to the exterior, ये क्या करता है, पूरा क्लोज करके रखती है, एक को दूसरे से जुड़ने नहीं देगी, ठीक है। एंड कवर द विसरा, पूरे विसरा को कवर करती है within thoracic and abdominal cavity and also lines. Line का मतलब यहाँ पे ध्यान रखना, लाइन का मतलब लाइन मारना नहीं है, लाइन खींचना नहीं है। लाइन मतलब जो एक परत, जैसे मैं एक पतली सी एक परत यहाँ बिछा दूं तो मैं कहूंगा, सपोज मैंने एक वो ले लिया, हम्म, एक सपोज टेप ले लिया, टेप ऐसे करके चिपका दिया, तो मैं कहूंगा tape is lined on my palm, tape is lined on my palm, यानी कि टेप की परत लगी हुई है मेरे पाम के ऊपर, तो लाइन मतलब परत लिख लोगे। The walls of the thorax, thorax की जो अंदर परत होती है वो इसी की होती है, एंड एब्डोमेन के अंदर भी। The part of the serous membrane, serous membrane मैंने बताया डबल लेयर होती है, तो दो पार्ट हो गए इसके, जो बाहरी पैराइटल मतलब पैरी मतलब बाहर, बाहर की जो लेयर होती है आउटर की तरफ होती है, thin epithelium that lines the walls of the cavity, है ना, बात को समझना जरा। अब ऐसा मान लो, ये मान लो कैविटी है, ठीक है, तो दो लेयर लेते हैं फटाफट। ये मान लो सीरस लेयर, सीरस की लेयर है, सीरस मेम्ब्रेन है, एक ये ले लिया, एक ये ले लिया, तो एक लेयर तो डायरेक्ट कैविटी से जुड़ी हुई है ये, और एक लेयर अंदर जो ऑर्गन है उस पर लगी हुई है। बात समझ में आ रही है?
तो बाहर वाली पैराइटल हो गई और अंदर वाली जो विसरा, जो अंदर के ऑर्गन से टच है उसको हम लोग क्या बोल दिया, विसरल लेयर बोल दिया है। डबल लेयर क्लियर होगी, ये डबल लेयर हो गई है, क्लियर है। चलो आगे चलते हैं। A thin epithelium that covers the cover and adhere, cover and adhere to viscera within the cavity, जो कवर करती है और चिपकी रहती है विसरा से, उसको हम लोग क्या कहते हैं, विसरल लेयर कहते हैं। अब नाम ये कई बार सुने भी होंगे तुम लोगों ने, कंफ्यूज नहीं करना। अब क्या कह रहा है, between the two layer is a potential space that contain a small amount of lubricating fluid. ये जो दो लेयर होता है ना, इन दो लेयर के बीच में, इन दो लेयर के बीच में यहां पर ना फ्लूइड भरा रहता है। यहां पर क्या भरा रहेगा, फ्लूइड। इससे क्या है, कभी झटका अटका लगता है तो ऐसे रगड़ नहीं लगती है, चिकनापन बना रहता है। इस फ्लूइड का नाम क्या है, सीरस फ्लूइड। इस फ्लूइड को क्या बोलते हैं, सीरस फ्लूइड कहता है, जो लुब्रिकेटिंग यानी कि चिकनाई बनाने का काम करता है, रगड़ नहीं लगने देगा ऑर्गन और बाहर की कैविटी के बीच में। The fluid allow the viscera to slide somewhat during the movement such as lungs inflate and deflate during the breathing. जिस समय सांस ले रहे हैं तो है ना, ये फूल रहा है, चिपक रहा है, मतलब बड़ी हो रही है लंग्स, छोटी हो रही है लंग्स, है ना, फूल जाती है हवा से, तो वो रगड़ ना लगे उसकी वजह से ये फ्लूइड जो सीरस है, फ्लूइड ये हमको बचा के रखता है। The serous membrane of the pleural cavity called pleura, ठीक है, जो सीरस होता है, serous membrane of the pleural cavity, pleural cavity मतलब जो अपनी लंग्स वाली रहेंगी उसे हम ल्यूरा बोल देंगे। The serous membrane of the pericardial cavity, जो हार्ट वाली होगी उसे हम क्या कह देंगे, पेरिकार्डियम कह देंगे उसके ऊपर की परत को। लंग्स के ऊपर की परत को ल्यूरा बोल दिया गया है, ल्यूरा या प्लूरा, ठीक है ना, प्लूरा बोल देते हैं। The peritoneum is the serous membrane of the abdominal cavity. Abdominal cavity के अंदर जो चीजें कवर कर, करवा रही हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं, पेरिटोनियम। तो तीन सीरस मेम्ब्रेन आ गए हमारे पास, pleura serous membrane, pericardium serous membrane और पेरिटोनियम सीरस मेम्ब्रेन, ठीक है ना। तो पेरिटोनियम किसमें आ जाएगी, एब्डोमिनल कैविटी, पेरिकार्डियम हार्ट के लिए, प्लूरा मतलब लंग्स के लिए हो जाएगा। क्लियर है। अब फटाफट देख लेते हैं हम लोग क्या बोल रहा है ये, मोस्ट एब्डोमिनल ऑर्गन्स, एब्डोमिनल मतलब हमारे पेट वाला जो हिस्सा है, are surrounded by the peritoneum. जो पेरिटोनियम की जो परत थी सीरस मेम्ब्रेन की, उसके अंदर लगभग सारे ऑर्गन आ जाते हैं, लेकिन some are not surrounded by the peritoneum, कुछ सराउंडेड नहीं होते हैं, instead they are posterior to it, बल्कि वो क्या होता है, थोड़ा सा पीछे की तरफ होते हैं, ठीक है, पोस्टीरियर मतलब पीछे की तरफ। So such organ are said to be retroperitoneal. ऐसे ऑर्गन को हम लोग क्या कहते हैं, रेट्रोपेरिटोनियल, जो उस कैविटी, उस परत से, सीरस की परत थी, आ, पेरिटोनियल, उससे पीछे की तरफ है, उसके अंदर नहीं है। The kidney, adrenal gland, pancreas, duodenum of the small intestine, ascending and descending colon of the large intestine, the portion of the abdominal aorta, inferior vena cava are retroperitoneal. तो यहाँ पे एक लिस्ट बनी हुई है, देखो इंट्रापेरिटोनियल स्ट्रक्चर जो पेरिटोनियल के अंदर आ गए, कवरिंग के अंदर आ गए, कौन कौन है कवरिंग के अंदर, कौन कौन आ गया, लिवर है, गॉल ब्लैडर है, स्प्लीन है, स्टमक, जेजनम, सीकम और ट्रांसवर्स एंड सिग्मॉइड कोलोन। उस सीरस, अ, पेरिटोनियम मेम्ब्रेन के अंदर कौन-कौन नहीं है, पीछे की तरफ है। Retroperitoneal, right adrenal gland, kidney वाली ग्लैंड होगी, right kidney, pancreas, duodenum, ascending colon, inferior vena cava, aorta, descending colon और यूरेटर। ये सब चीजें क्या है, उससे बाहर है, मतलब पीछे की तरफ है, और कुछ चीजें उससे नीचे की तरफ भी हैं। कौन-कौन है इंफ्रापेरिटोनियल में? Lower rectum, bladder, male reproductive organ, ठीक है ना, ब्लैडर और मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो होते हैं वो उससे नीचे की तरफ रहते हैं। तो इस तरीके से हमने क्या समझा, हमने देखा कैविटीज, प्लेन और कुछ टर्म्स जो काफी ज्यादा बच्चों को लगा होगा कि कुछ नया सीख लिया है, ठीक है ना, मजा भी आया होगा। मैंने डायग्राम्स काफी अच्छे अच्छे देने की कोशिश करी है, छांट करके लाया हूं ताकि अच्छे से क्लियर हो जाए। तो बहुत सारे टर्म्स है बच्चों, क्या करोगे दिमाग में सेट करने के लिए एक एक पार्ट लेके चलेंगे। जैसे तीन पार्ट थे, कैविटी थी, ठीक है ना, प्लेन था, कोई एक पार्ट उठा लेंगे, उसके सारे टर्म्स लिख लोगे, उसको याद करोगे, फिर दूसरा पार्ट उठाओगे, उसके टर्म्स याद करोगे। चाहो तो टर्म्स का ही एक चार्ट बना लो, ठीक है ना, अंदर क्या वो बात की बात है, पहले टर्म्स, फिर टर्म्स की हिंदी समझ लो, उसको लिख तो फिर अपने आप से लोगे, क्लियर है ना, ठीक है। तो करना क्या है, यहाँ लर्निंग पार्ट बहुत सारा है, तो सिर्फ पढ़ते रहो और याद करते रहो और रिवीजन, रिवीजन करोगे तो सारी चीजें आसान हो जाएंगी। क्लियर है? तो करोगे ना revision? Good, all the best.